नमस्कार अपलाइब शिटीज देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ रोहित वर्मा बहार में नगर निकाय चुनाओ की घोशना होने के बाद ही अब कवायते तेज होती हुई नजर आ रही है तमाम तरफ जो है तैयारियां वो देखी जा सकती है और देखिए इसी बीच ए बी है कि नगर निकाय चुनाओ के पहले चरण में करीबन 42,000 कर्मियों को अब प्रशिक्षित किया जा रहा है जी हां 42,000 कर्मी जो है वो पोलिंग बूच से लेकर हर जगहों पर तैनात रहेंगे लोगों को वोट दिलवाएंगे देखिए बिहार में नगर निकाय को लेकर राज निर्वाचन आयोग ने मद्दान कर्मियों का प्रशिक्षन सुरू कर दिया है और राज निर्वाचन आयोग द्वारा पहले चरण के अगर हम बात करें तो उसके लिए 41,790 मद्दान कर्मियों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है यानि जो भी कर्मी तेज है तरफ से मध्दान कर्मियों के शात पोलिंग मजिस्ट्रेट माइक्रो अफ्जर्वर पेट्रोलिंग मजिस्ट्रेट इसके अलावा अगर हम बात करें पिलिस बल की तो देखिए नगड़ निकाय चुनाओं में ये भी खबर है कि विशेश सचस्त्र बल से लेकर होमगाट तक की तैनाती होगी नगर निकाय चुनाओ को लेकर पुलिस मुख्याले ने भी तैयारियां शुरू कर दिया है और इसके लिए बीटे चुनाओ की तरह फोर्स से लेकर बुतो तक की संख्या आदी बेवडा जिले से मंगाया गया है बिहार विशेश शश्श पुलिस बल से लेकर होमगाट तक की जूटी लगाई जाएगी बल की उपलब्दा को लेकर भी कमांडेट पुलिस अधिक्षक तता समादेश्टा होमगाट से बेवडा मांगा गया है आपको बताएं कि चुनाओ के दुरान कुल कितनी फोर्स लगाई जानी है इसका गनित अभी तयार किया जा रहा है आपको बताएं कि सूत्रों का ये मानना है कि पुलिस मुक्ठाले जल्दी राज निर्वाचन आयोग को उपलब्द फोर्स का ब्लूप्रिंट भेज दिया जाएगा और बिहार में दो चर्णों में 18 और 28 दिसम्मर को नगर निकाय चुना होना ह आप जानते हैं और इस बार निकाय चेत्रों का काफी विस्तार किया गया है आपको पताते चले कि पिछले चुनाओ की तुल्ला में मतदान स्थल्व मतदान केंद्रों की संख्या भी बढ़ गई है और जिसके जिम्मेवारी हर जिला की प्रशासन को है इस कारण पिछले ब बड़ी फैलाने वाले की अशंका वालों पर लोगों की नजर रखी जा रही है देखिए हर तरफ तयारिया जो है वो प्रत्याश्यों के तरफ से तो की जा रही है मगर राज निर्वाचन आयोग करीबन 41,000 से जादा जो मतदान केंद्रों पर तैनात होंगे कर्मी उनको भ देखना है जो जिले की प्रशासन को मिलेगी वह भाखूबी से निभाने की जो तयारिया है वो भी उन लोगों के द्वारा की जाएगी अब देखना है कि कब तक इन तयारियों को पूरा कर लिया जाता है 18 और 28 तारीक को चुना होना है 18 तारीक के चुनाओ का जो सब्सक्राइब करना बिल्कों भी न भूले धन्यवाद